को से नमबर फूर एक्सपेंड इच अब फॉलोईंग योजिंग स्वीटेबल आइंटिटीज तो को से नमबर फूर में मैं ऐसा को सने के तीम टर्म देवाया और उसका होल कर दिया है तो इसमें जो एंटिटी यूज होगा वह एंटिक यहां पर लिखेंगे ए प्लस भी प् पहले माइनस आता है तो से सबसे माइनस फूट करना है तो इसमें एक अवलोगा एकस भी का वह वह गया टू य और सी ऑन्रों हो गया फूर जेड़ अब इस फॉर्मॉला में पूट करेंगे फिर है प्लस टू ए भी प्लस टू ए का वलू है X और बी का वलू है 2Y यह टू ए भी हो गया फिर प्लस टू भी सी है प्लस टू बी का वलू है 2Y और सी का वलू है 4Z फिर है 2CA है आब ड़स्टू सी सी का वालोव 4 जड़ है और एक वालोव एक साथ है कि तो एक सक होल सक्वाइब हो एक स्कॉयर वोगा को यका स्कॉयर य क्वाइब द्यान रखना है बहुत लोग प्तू का स्कॉयर सँपोर लिग के पॉर वाइल ते इसा नहीं करना ये स्क्वाय का चुन हो रहा है तो यहाइसे तरह सब्सक्राइब लाघए कर सोब पूर का टॉर का है सिल्ट होगा धेट गई का लेगा की टूब्हू जाफूल और एक्स वाई कि यहां पर मल्टिप्ले होगा तू तू जा फोर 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 जा शिक्स्टीन सिक्स्टीन वाई जेड़ वाई जेड़ उसके बाद टू फोर जा एट जेड़ एक्स पस्ट एंसर हो गया फोर सिंपल कोशन है कि लेक्स्ट है टू एक्स माईनस वाई प्लस जेड लिया लेका फेलोग और एकलो ओल्ग या माईनस वाई और दू जेड़ आप रूला मेंvert करेंगे एस्कोय मदल्ब टूस्कोयर फ्लस बीस्कोयर में मैनेस वाइख्वय स्कोयर स्टीट मतनल्फ यह capable की स्कोयर में थे प्लस फूए-वी मैं लूँ एक वाइख्यू ओविति एक्स और पीक हमनबों मायनिस वार जब भी – आ जाता है तो इसको भी के लिखते हैं प्लस 2bc 2b का फालू है – y इंटू c का फालू है z प्लस 2ca 2z एंटू 2x अब whole square करेंगे इसका 2 का square हो जगा 4x square माइनस का square प्लस होता है तो y का square हो जगा y square माइनस y का भी square y square होता है है मैं और वाइस के बि़िए इस्क्टाये यह होता है जेट का स्टब्रेइट स्क्टब्लस मैंनेश अपर ध्यानर रखना है जब मैंनेश और प्लस रहे से मैंनेस लगाना है और क्टीप्लाइए पर चुटργे प्रीच x फिर प्लस मायनेस माइनेस को या इंटु याई जेडिए प्लस तू तो जा फोर जेडिक्स फोर जेडिए को एंशर हो गहा है उपार सिनामर्प्री फोर का माइनेस टू एक्स प्लस टू से जॉल स्कृरर मिहांपर एक अबल होंगे माइनस 2X, B का भालू होगया 3Y, और C का भालू होगया 2Z, अब फॉर्मूला में पूट करेंगे, माइनस 2X whole square, प्लस 3Y whole square, प्लस 2Z whole square, फिर ए 2AB, 2 इन्टू माइनस 2X, B का भालू है 3Y, ए 2PC है, तो 2B का भालू 3Y, और C का भालू 2Z, फिर 2CA, मतलब 2 इन्टू 2Z, इन्टू एका भालू माइनस 2X, तो सारा भालू पूट हो गया है, अब फिलिख देंगे, माइनस 2 का स्क्वार प्लस 4 हो जागा, X square, 3 का स्क्वार 9, तो 9Y square, यह 2 का स्क्वार 4, Z square, फिर प्लस माइनस रहेगा, तो माइनस लिखना है, ठीक है, सिंग्ल माइनस रहेगा, तो माइनस, दो जगा अगर माइनस आता है, तो माइनस प्लस हो जाता है, यहां पर 1-0-2, दूटु तो जा 4 फॉर 3 या 12 तो 12 एकस वाई इध त्रितू जा 6 6 तो 12 तो तो 12 YZ कि प्लस मायने से यहां पर मैंने रहेगा टू जा 4 4 तू जा 8 8 Z X मग एन्सर वाँ को पिस्टन नमर प्र फॉर त्री यह मैंस सबन भी मैंनस सी यह को अना वह है वह भी प्रमला भी हमारे इस तरह कर दुनों करहा जाता हैं तो मैं यहां पर एक्स प्लेस्ट याई प्लेसे कर देंगे एक निषक के जगा कि एकषप दैट रीक है और यहां मैं आपर आजागा एक्सɡ कष्वाइर प्लस Y स्क्वाइर प्लस Z स्क्वाइर प्लस 2XY प्लस 2YZ प्लस 2ZX मतलब A प्लस B प्लस C के जगा पर X प्लस Y प्लस Z लगाना है इसका रिजन यह है क्योंकि कोस्चेन नमारा A B C के फर्म में है तो A इकोल टू 3A इस तरह से नहीं मानना है हम निखेंगे यहाँ पर X इकोल टू 3A Y इकोल टू माइनस 7B और Z इकोल टू माइनस C क्योंकि कोस्चेन A B C के फर्म में था इसलिए हम X प्लस Y प्लस Z के फर्म में कोस्चेन को मान के कर रहे हैं तो अभी X स्क्वाइर आएगा मतलब 3A स्क्वाइर आएगा प्लस माइनस 7B स्क्वाइर प्लस माइनस C प्लस Q एकोल टू X Y है तो टू X के जगा 3 है और B के जगा माइनस 7B प्लस 24 है तो तू उनलब 2Y Looks है तो Y के जगा माइनस 7 B और Z के जगा Z के जगा जगा मानिस C यह तो ZX Z के जगा मानिस C और X के जगा 3 3A स्कौयर हो जगा 9A स्कौयर प्लस 49 B स्कौयर प्लस C स्कौयर मानिस 2, 3A, 6 जगा 42 42 AB है मानिस मानिस रहेगा अधिपलस हो जाएगा सेवन भी जफार्टिन वे सीं प्लस मैनेस डिलाइगा तो मानिस हो घ्रिदु जाल शीक्स लिए अटिक यह एँ सर्वा 4 का 5, question number, यहाँ पर x, y, z का form में question है, तो a equal to minus 2x, b equal to 5y, c equal to minus 3z, यहाँ formula के दाब से put कर लेंगे, a square, मतलब minus 2x whole square, plus b square, b के जगा 5y है, 5y square, c square, c के जगा minus 3z है, minus 3z square, plus 2ab, 2a के जगा minus 2x है, और b के जगा 5y है, plus 2bc, 2 into 5y, into c का value minus 3z, फिर 2c है, 2c का value minus 3z, और a का value minus 2x, ठीक है, तो minus का square रेने सा तो प्लस होता है, टू का square 4, 4x square, plus 25y square, plus 9z square, minus 20xy, minus 5, 5, 2, 10, 10, 3, 30, 30yz, और यहाँ दो जगा माइने से तो प्लस हो जाएगा, 3 to 6, 6 to 12, तो 12zx, यहाँ एंसर, 4 का 6th number question, 1 by 4a minus 1 by 2b plus 1 whole square, question a b c के फर्म में है, a b के फर्म में है, तो यहाँ पर x, y, z वालप फर्मुना लगा देंगे, x equal to 1 by 4a, y equal to minus 1 by 2b, and z equal to 1, ठीक है, अब फर्मुना लगा पूट करेंगे, x square, पहरा है कि x square, मतलब 1 by 4a square, plus b square, मतलब minus 1 by 2z, 2b whole square, फिर c square है, मतलब z square है, z के जगा 1 है, 1 square हो गया, फिर 2ab, यह 2xy, x के जगा 1 by 4 है, 1 by 4 है, और y के जगा minus 1 by 2b, plus 2 yz, 2 y के जगा 1 by 2b, और z के जगा 1, plus 2 zx, 2 into z का बेलू 1, और x का बेलू 1 by 4 है, ठीक है, तो 1 by 4, 1 का square हो जगा 1, और 4 का square 16, a square लग जाएगा यहाँ पर, minus का square plus होता है, 1 by 2 का square हो जगा 1 by 4b square, फिर 1 का square 1 होता है, यहाँ पर यह 2, यह denominator में है, numerator में कट जाएगा, तो 2 और 2 कट गया, तो बचा 1 by 4, प्लस माइनस माइनस लगाना है, माइनस 1 by 4, a into b, ab, यहाँ भे 2, 2 कट गया, प्लस माइनस, माइनस, b बचा, और इसमें 2, 1 जा 2, 2, 2 जा 4, तो बचा 1 by 2, प्लस 1 by 2, a, तो जहाँ पर उपर नीचे इस तरह से कटेंगा, उसको काटेंगे, काटके, सिंपल रेके से सॉल्प करके निकाल लेंगा, उसका एंसर,